गंगा बड़ी ना गोदावरी, न तीर्थ बड़े प्रयाग, सबसे बड़ी Ayodhya जहां राम लेहिन अवतार। प्रभु श्री राम की जन्मभूमि Ayodhya के राज सदन में इस वक्त मेरी मौजूदगी है। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Sansad TV में और मैं हूं आपके साथ Amrita Chaurasia. और आज मैं आपकी मुलाकात एक ऐसे शख्स से करवाने जा रही हूं जिन्होंने Ayodhya की पुण्य पवित्र माटी को अपनी भाषा के लालित्य से सींचा है, जो कवि हैं, रचनाकार हैं, साहित्यकार हैं, जिन्होंने Ayodhya के राजघराने में जन्म लिया, लेकिन राज परिवार से इतर साहित्य, संगीत और कला के दिग्गजों के बीच अपने व्यक्तित्व को मांझा है। लगभग दो दशक की साधना और आज इन क्षेत्रों का एक मुख्य चेहरा बन चुके हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ Raja Yatindra Mishra की। बहुत स्वागत है आपका Sansad TV पर।
नमस्ते अमृता जी, मैं सिर्फ सामान्य नागरिक हूँ, Yatindra Mishra ही कहें।
आप राजा अपने गुणों से हैं Yatindra Mishra जी। इतनी उपमाएं और इतने अलंकार आपके साथ जुड़े हुए हैं, इतने इतना खजाना है इन गुणों का जिसका जिक्र मैं अगर करूं तो एक लंबी फहरिस्त हो जाएगी। और एक बहुत सुंदर परिचय ये भी है कि Ayodhya में प्रभु राम के बाल स्वरूप रूप की जो स्थापना हुई है, प्राण प्रतिष्ठा हुई है, उनका जो सौंदर्य है, उनके जो आभूषण है, उसका पूरा श्रेय Yatindra Mishra जी को जाता है। इन्होंने उसे सजाया और संवारा है। Ram Lalla के इस बाल स्वरूप को देखकर हर कोई मोहित और सम्मोहित हो जा रहा है। जो आभूषण हैं आपने उसको डिज़ाइन किया है। मैं चाहूँगी इसके पीछे की कहानी आप हमसे थोड़ा साझा करें। कितना वक्त लगा, क्या कंसेप्ट था और किस तरीके से आपने इसको अंतिम रूप दिया?
अमृता जी, जब Ram Lalla जी की मूर्ति, बाल स्वरूप की मूर्ति बालक राम जी की ये तय हुई, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के लोगों ने तय किया कि अरुण योगीराज जी की बनाई हुई मूर्ति प्रतिष्ठित होगी। उसकी जो उसका निर्णय हुआ उसमें और 22 जनवरी के बीच में बहुत छोटा सा समय था। आदरणीय सचिव श्री चंपत राय जी ने एक दिन मुझे रात में बुलाया और कहा कि भगवान का अलंकरण होना है और उनकी जेवर बनने हैं और प्राण प्रतिष्ठा के दिन उनको पहनाया जाना है, तो किस तरह के आभूषण हो, क्या हो कि जो सर्वमान्य हो और जो पूरे देश दुनिया में राम भक्तों को पसंद आए और ख़ुद वो राम जी के मर्यादा के अनुकूल हों। ये एक बड़ा चैलेंज था और कुल 15-20 दिन का समय था। तो रातों रात फिर उसकी स्टडी शुरू की, बहुत सारे धर्म ग्रंथ पढ़े, खास करके उसका मुख्य बेस बनाया अध्यात्म रामायण को, रामचरितमानस को और वाल्मीकि रामायण को। और दक्षिण में आलवंदार स्त्रोत पढ़ा जाता है लक्ष्मी नारायण भगवान की कल्पना में, पूजा में, तो वो सब देखते हुए किस तरह से बालक राम की अवधारणा सुनिश्चित हो। और ये देखने की बात थी कि वो जब जन्म लिए हैं और पाँच वर्ष के हैं तो अपने पिता के महल में हैं, आ, वो अभी वनवासी नहीं हैं, वो अभी गुरुकुल नहीं गए हैं, तो जैसे कि किसी राजा का बेटा या किसी बड़े आदमी का बेटा अपने घर में रहता है, तो राजकुमार के रूप में भी अलंकरण हो, राजोपचार से उनका श्रृंगार किया जाए।
राजकुमार, एक राजकुमार।
तो इस तरह की बहुत सारी अवधारणा और पारंपरिक रूप से क्या जेवरात पहनाए जाने हैं जिनका उल्लेख आया है, गीतावली कवितावली में भी है, तो वहाँ से मैंने लिया, उस अवधारणा को ट्रस्ट के सामने रखा। गोविंद देव जी उसमें परामर्श देते रहे, चंपत राय जी से डिस्कशन होता रहा और सब करने के बाद एक एक गहना जिस तरह से डिज़ाइन होता गया, फिर एक जूलर तय किए गए, एच एस ज्वेलर्स लखनऊ के, जो मुख्यतः बदायूं के हैं, उनको ट्रस्ट ने इंगेज किया कि आप बनाएं। पंद्रह दिन का समय था, डिज़ाइन होता था, मेरे पास डिज़ाइन आता था, हम ट्रस्ट को दिखाते थे और इस तरह से ट्रस्ट उसको पास करता था छोटे छोटे अमेंडमेंट के साथ। कुछ बहुत सुंदर चीज़ें वो बनाते थे, कुछ चीज़ें हमें आ, लगता था कि अवधारणात्मक रूप से ठीक होनी चाहिए, तो ऐसा करते हुए हम लोगों ने उसको आ, बनाया और कोशिश की कि जो परंपरा में, रामायण में जो पुराने स्रोत पाठ में वर्णित है उस तरह से ही वर्णित हो। जैसे उदाहरण के तौर पर गले में जो कंठे के नीचे का हार होता है उसे पदिक कहते हैं, आ, तो पदिक बनाया गया पांच लड़का हीरे और पन्ने का।
जी।
भगवान के शरीर पर कौस्तुभमणि सुशोभित है, तो कौस्तुभमणि कैसे हो, तो कौस्तुभमणि चूँकि सूर्यवंशी हैं तो माणिक्य लिया गया रक्तवर्ण का, माणिक और हीरे से बनाया गया जो गले में यहाँ पर सुशोभित है उनके।
जी। जी।
आ, मुकुट बनाया गया, मुकुट में सूर्यदेव चिन्हित किए गए क्योंकि सूर्यदेव सूर्यवंशी हैं वो। वैजयंती माल विजय माल कहलाता है, वैजयंती माला कहलाती है, जो वैष्णव परंपरा में कृष्ण, राम और विष्णु को पहनाते हैं। आप राजा रवि वर्मा की कैलेंडर आर्ट की तस्वीरें देखें तो रंग बिरंगे फूलों की माला पहनाई जाती है।
जी।
उसमें पांच प्रकार के पुष्प लगाए जाते हैं, कुंद, पारिजात, कमल, तुलसी, तो उस तरह से, और चंपा। तो ये पांच फूल आ, सोने के हार पे उकेरे गए। जितने तरह के वैष्णव चिन्ह हैं, स्वस्तिक चिन्ह है, भगवान का आयुध है, धनुष है, तीर है और मंगल घट है, शंख है, पद्म है, चक्र है, ये सब बनाया गया। तो एक कंसेप्ट लेकर के हम चले और उस तरह से पूरा राम जी का श्रृंगार हुआ। भगवान का जो तिलक है, जो वैष्णव प्रतीक का तिलक है, दूर से आकर्षित करे और भगवान के मस्तक पे सुशोभित हो, तो माणिक और हीरे से बनाया गया, मुकुट बनाया गया।
बाएं हाथ में स्वर्ण का धनुष दिया गया, दाहिने हाथ में तीर दिया गया। बालक हैं, बालक आज भी बच्चे खिलौनों से खेलते हैं, तो बालक राम के इर्द गिर्द क्या सजाया जाए, तो पांच प्रकार के खिलौने रखे गए, हाथी, घोड़ा, खिलौना गाड़ी, झुनझुना, वो सब चांदी के बनाए गए। तो इस तरीके से एक पूरी डिटेल है। ट्रस्ट ने अपने ऑफिशियल ट्वीट में, अपने अकाउंट से ट्वीट भी किया था, सारा डिटेल दिया था, मैंने आपसे साझा भी किया है। तो ऐसे एक एक गहना बनाया गया, उसमें कितना सोना लगा, कितना हीरा लगा, कितना माणिक लगा, कितना मोती लगा, उसकी डिटेल दी गई और भगवान को सजाया
कैसा अनुभव किया आपने? मतलब इतने वर्षों के बाद Ram Lalla वहाँ थे, चूँकि लोग कहते थे राम जन्मभूमि है, राम तो वहाँ हमेशा से हैं, लेकिन Ram Lalla की उस मूर्ति को, उस उनके स्वरूप को स्थापित करना और उस स्वरूप को आपको सजाने और संवारने का मौका मिलना, यह आपके लिए एक व्यक्तिगत तौर पर कैसा अनुभव था?
गया। मैं बहुत सौभाग्यशाली मानता हूँ कि Ayodhya का नागरिक हूँ, Ayodhya में जन्म लिया, उसी स्थान पे जन्म लिया जिस पे प्रभु श्री राम ने जन्म लिया। मंदिर बनने के पूर्व भी जब मंदिर की लड़ाई चल रही थी कि मंदिर बनेगा कि नहीं बनेगा, जब कोई ऐसा चिन्ह नहीं था हमारे बचपन में कि कभी हम अपने जीवन में Ram Lalla को पधारते देख पाएंगे, तब भी हर अयोध्यावासी के मन में श्री राम बसते थे, Ram Lalla बसते थे। हर मंदिरों में पूजा होती है, हर मंदिर में हर दूसरा घर ठाकुर बाड़ी है यहाँ पे, और गजेटियर्स में भी 6000 मंदिर बिल्कुल एक्नॉलेज्ड हैं। तो ये तो बहुत बड़ी बात थी कि मुझे ये सेवा करने का मौका मिला, एक राम भक्त के रूप में, एक अयोध्यावासी के रूप में। ट्रस्ट ने मुझ पर भरोसा किया, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूँ अपनी भावना से, हमने तमाम प्रकार से उनका अलंकरण किया और रोज़ ही बहुत सारे भक्तजन, बहुत सारे श्रद्धालु, बहुत सारे अच्छे ज्वेलर्स, बड़े-बड़े लोग, बहुत सारी संस्थाएं भगवान को कुछ-कुछ भेंट कर रहे हैं। रोज़ कुछ-कुछ भेंट होता है और उसको बाकायदा श्री राम जी के चरणों में चढ़ाया जाता है, उसको धारण कराया जाता है। Ram Lalla को अगर आप कुछ ना पहनाते, फूलों का हार पहना देते, हरी तुलसी की माला पहना देते, तो भी वो उतने ही भव्य और दिव्य लगते, क्योंकि जो मन में स्वरूप बसा है एक भारतवासी के मन में, राम, कृष्ण और शिव, ये तीन ऐसी अवधारणाएं हैं, परंपरा है, भारतीय सनातन संस्कृति के प्रतीक चिन्ह हैं।
तो भी वो
इनको कैसे भी रखें वो अपनी अलौकिकता में संपूर्ण हैं, निगाह टिकती नहीं है। हमारे रा, प्रभु राम, बालक राम पधारे हैं, ये बहुत बड़ी, ये भारतीय संस्कृति और सभ्यता के लिए एक बहुत बड़ा प्रतीक संदेश है। हम सभी, मेरा परिवार उस काम के लिए चुना गया। मैं इसमें अपने को सिर्फ गौरवान्वित महसूस कर सकता हूँ।
बिल्कुल।
यतीन जी, अभी आपने जिक्र किया कि Ayodhya में 6000 के तकरीबन मंदिर हैं और मुझे लगता है साल भर भी एक एक करके इन मंदिरों का भ्रमण किया जाए, इनके बारे में जानने की कौतूहलता मुझ में भी जगी अगर आपने कहा तो वो कम पड़ जाएगा। लेकिन कुछ मुख्य विशेष मंदिर मैं चाहूँगी आप उनका जिक्र करें जिनके दर्शन किए बिना Ayodhya की ये यात्रा अधूरी है।
देखिए अमृता जी, मैं इसको फिलोसॉफिकली देखता हूँ। आप किसी पुण्य भूमि में, किसी तीर्थ क्षेत्र में जाते हैं, उस, उस भूमि पे चले गए, उसकी मिट्टी को अपने माथे पे लगा लिया, उसके नदी के जल में आचमन कर लिया, स्नान कर लिया, तो यात्रा पूरी है। क्योंकि कण-कण में भगवान है, कण-कण में प्रभु श्री राम है। Ayodhya की गलियों में, Ayodhya में जन्मे हैं, Ayodhya में बड़े हुए हैं, Ayodhya से वनवास पाके लौट करके Ayodhya में राज किया है, राम राज्य की स्थापना की है। बहुत सारे मंदिर ऐसे हैं जो अपने किसी न किसी रूप में महान हैं या उनकी एक अवधारणा है। और बहुत तरह की परंपरा, रामानंदियों की परंपरा, रामानुजों की परंपरा, वैष्णव स्मार्तों की परंपरा, बैरागियों की परंपरा, वनवासियों की परंपरा, सब प्रकार से कबीरपंथियों की परंपरा, सब मंदिर हैं। कुछ मंदिरों का उदाहरण दूंगा, जैसे हमारे यहाँ लक्ष्मण किला का मंदिर है, तो लक्ष्मण किला में भगवान रसिकेंद्र बिहारी के रूप में स्थापित है। वहाँ पे सीता जी को डोली पे लाया गया है और वो बहुरानी के रूप में है। अगर आप कनक भवन में जाएं, जो बहुत ही महत्वपूर्ण मंदिर है, तो कनक भवन में भगवान को दामाद और बहू के रूप में सीता जी को पूजा जाता है। रत्न सिंहासन में जाएं तो वहाँ महाराजा अधिराज राम के रूप में स्थापित है। आप दशरथ महल में जाएं तो रणरंगधीर भगवान राम वहाँ पे मौजूद हैं। तमाम छोटी-छोटी परंपराओं में Ram Lalla का एक अपना एक मूर्तिमान विग्रह है। राम रसिकों की भक्ति परंपरा है, जहाँ अपने को स्त्री मान करके पूर्ण पुरुष ब्रह्म के रूप में राम जी की अवधारणा है। तमाम मंदिर हैं, सदगुरु सदन, राम सखी मंदिर, विदेहजा दूजला निकुंज। तो हर मंदिर अपनी एक कहानी कहता है। हर मंदिर से राम जी के भावना, श्रद्धा, मर्यादा की बात है। रामलला सदन जाएं, जहाँ भगवान का नामकरण संस्कार हुआ, पूजा हुई। किसी मंदिर में जाएं तो भगवान ने वहाँ पर बचपन का कोई स्वरूप स्थापित है। आप रंगमहल का मंदिर जाएं, चारों भाइयों के कुल देवता श्री रंग जी का मंदिर है जो बिल्कुल रामकोट में स्थापित है। फिर हनुमानगढ़ी है, जो हनुमान जी उनके सेवक हैं, उनके सखा हैं, उनके भक्त हैं, उनके दास हैं। राम जी तक पहुंचने के लिए हनुमान जी को पकड़ना ज़रूरी होता है। तो जब ये ऐसी कहावत है, ऐसी मान्यता है परंपरा में, स्कंद पुराण में भी, कि जब राम और सीता यहाँ लौट आए, दिवाली मन गई और सब लोगों को वापस जाने के लिए कहा गया, तो किष्किंधा जब सब लौट रहे थे तो राम जी ने हनुमान जी से भी प्रार्थना की कि अब आप अपने राज्य लौट जाएं। वो जाना नहीं चाहते थे। उन्होंने कहा महाराज मैं आपकी सेवा में रहना चाहता हूँ। बोले लेकिन किष्किंधा रहना ज़रूरी है, तुम्हारा वहाँ सब कुछ है।
लेकिन राम जी ने उनको आशीर्वाद दिया कि ठीक है, जो युग और कल्प और मनवंतर की जो अवधारणा है उसमें प्रतिदिन एक क्षण ऐसा होगा जिस समय तुम Ayodhya आ सकते हो और दर्शन कर सकते हो। तो ऐसी मान्यता है कि 24 घंटे के मध्य एक क्षण विशेष के लिए हनुमान जी साक्षात Ayodhya में रहते हैं। अब हनुमान गढ़ी में इसी मान्यता के अनुसार दर्शन पूजन होता है कि मान लीजिए Amrita Chaurasia जी दर्शन करने गई तो वो इस भाव से दर्शन करती हैं कि वो एक पल, वो एक क्षण जिस समय हनुमान जी मौजूद हैं वही क्षण है जिस समय मैं दर्शन कर रही हूँ।
वही क्षण है जिसमें हनुमान जी आए।
तो इससे उसकी महत्ता बहुत बढ़ जाती है। मत्त गजेंद्र जी का स्थान है जिन्हें शहर कोतवाल कह कहा जाता है, विभीषण जी के पुत्र हैं। तो पांच नदियों का संगम है, सिर्फ सरयू ही नहीं है, यहाँ तिलोदकी गंगा है, यहाँ वेदश्रुति है, यहाँ मड़हा है, यहाँ धेनुमती है। तो कहने का मतलब ये है कि Ayodhya श्री राम की पुण्यभूमि है। इक्ष्वाकु वंश के दिलीप, अज, सगर, भगीरथ, दशरथ की पुण्यभूमि है, अम्बरीश की पुण्यभूमि है, Ram Lalla की पुण्यभूमि है। और अगर मैं कहूँ, अपने अनुभव से कहूँ, एक वीतरागी स्वभाव है, सब कुछ पा करके गंवा देने का भाव है, कुछ भी नहीं है उसमें संतुष्ट रहने का प्रभाव है। राम जी आपको ताकत देते हैं, लेकिन आत्मिक ताकत देते हैं। किस बात की? अनुशासन में रहना है, मर्यादा का पालन करता है, माता पिता और राज्य की सेवा करनी है और बड़े से बड़े वचन के लिए बड़े से बड़ा सुख और ऐश्वर्य त्याग देना है। तो Ram Lalla की परंपरा में आप सामान्य ढंग से कैमरा लेके निकल जाएं, ऑफ कैमरा बात करें, तो जो गरीब भी है, जिसका बड़ मुश्किल से दाल रोटी चल रही है, वो भी बहुत खुश नज़र आएगा। जैसी राम जी की इच्छा, जैसे राम जी रखें। मैंने ये होड़ मचते हुए बाकी और जगहों पे देखा है। इस शहर में लोग सुखी हैं, कम में संतुष्ट हैं, मर्यादित रहते हैं और अपने गम को इस बात के लिए भूले रहते हैं कि जब उनके आराध्य राम को चौदह वर्ष का वनवास करना पड़ा, जब उन्होंने मानवीय जीवन में वो सारे कष्ट उठाए, पीड़ा उठाई, तो हमारी क्या बिसात। तो इस मामले में संतुष्टि से भरा हुआ शहर है।
ज़ाहिर तौर पे। यतीन जी, अब मैं आपके पर्सनल लाइफ की भी बात करना चाहूँगी। राजघराने में आप जन्मे हैं, राज परिवार में पले बढ़े, लेकिन साहित्य की दुनिया में जो आपका योगदान है वो काबिल तारीफ़ है, क्योंकि उसमें सब कुछ मुझे दिखा। लेखन है, कवि है, संगीतकार है, रचनाकार है। ये कैसे आपका इंटरेस्ट था या किसी माध्यम से आप इस क्षेत्र में आ गए?
मुझे मालूम नहीं अमृता जी कि इसका क्या जवाब दूँ।
ये ज़रूर कहूँगा कि राज परिवार में जन्म लिया, शुरू से शिक्षा दीक्षा संगीत सबके प्रति सम्मान करना सिखाया गया। बहुत बचपन से मैंने देख लिया था कि कलाकारों का, विद्वानों का सम्मान होता है। बहुत बड़े लोग, बहुत पैसे वाले सामाजिक लोग जिनसे आपके सामाजिक रिश्ते होते हैं, वो ठीक है, वो आते हैं, उनको हम इज़्ज़त करते हैं। लेकिन कोई कलाकार आ जाता था, कोई गायक आ जाता था, कोई विद्वान आ जाता था, तो उसका जैसा सत्कार मैं देखता था। तो मेरे बचपन में ये मन में बात बैठ गई कि बड़े लोग कुछ और होते हैं। बड़े लोग वो नहीं होते जो अपने साधन संपन्नता से दिखते हैं, बड़े लोग वो होते हैं जिनके अंदर कुछ अपना ज्ञान या अपना कोई आत्म प्रकाश होता है। इसके लिए मैं अपने परिवार को ही बहुत वो दूंगा, क्रेडिट दूंगा, अपने पिताजी बिमलेंद्र मोहन प्रताप मिश्रा जी को, अपनी माता जी को, ज्योत्सना मिश्र को, मेरी दादी को, जिन्होंने ऐसी परवरिश की। मेरे घर में जब राज परिवार में राजशाही थी 47 के पहले, अंतिम राजा साहब थे जगदम्बिका प्रताप नारायण सिंह, तो उनके दरबार में बेगम अख्तर साहिबा गायिका थी, अख्तरी बाई फैज़ाबादी के नाम पे गाती थी, महफिलें करती थी, आना जाना था, उनका बहुत सम्मान था। राजा साहब अपनी ही मर्सिडीज़ गाड़ी उनको भेजते थे लाने के लिए। तो मेरी दादी बहुत सारी कहानियाँ सुनाती थी, मैंने उन पर एक किताब भी लिखी अख्तरी। तो मुझे समझ में आया कि एक गायिका का, एक पेशेवर गायिका का जो महफिलें सजाती है, उसका क्या सम्मान होता है। तो वो बात मेरे अंदर बैठती चली गई। मेरी दादी बहुत अच्छा गाती थी, मेरी माँ बहुत अच्छा, उनकी बहुत अच्छी आवाज़ थी। तो गाने का, संगीत का, पत्र पत्रिकाओं का, पूर्वजों का लाइब्रेरी थी, तो बहुत सारी मैगज़ीन्स आती थी उस ज़माने की, नवल किशोर प्रेस की, वेंकटेश्वर प्रेस की, गजेटियर्स आते थे, तमाम किताबें आती थी। वो सब पढ़ते पढ़ाते, हालांकि मैं साइंस ग्रेजुएट हूँ, माइक्रोबायोलॉजी से पढ़ाई हुई, बाद में मैंने लिटरेचर में मास्टर्स किया। तो मुझे लगता है कि ये सब चीज़ें मिल के उन्होंने मेरा मानस गढ़ा। ये ज़रूर कहूँगा, ये पूरा परिवार का क्रेडिट है कि मैंने जब ये तय किया कि मैं सब काम छोड़ के लेखक, पूर्णकालिक लेखक बनूंगा, तो घर में कोई हाहाकार नहीं मचा, कोई नाराज़गी नहीं व्यक्त की गई। बस मेरे पिताजी ने एक बात कही कि जो करना चाहते हो उसको पूरी ईमानदारी से करना। शौक़ को अगर तुम अपना जीवन बना रहे हो तो इस तरह से दिखना चाहिए कि तुम मेहनत कर रहे हो। तो उसी में मैं आगे बढ़ा। ईश्वर का धन्यवाद, बड़ों का, पूर्वजों का आशीर्वाद कि मैंने जो लिखा पढ़ा वो पसंद किया गया और मैं लेखक बन गया।
जी यतीन जी, बेगम अख्तर का आपने नाम लिया, उसके बाद बिस्मिल्लाह खां हैं, गिरिजा देवी हैं, लता मंगेशकर हैं, हाल में ही सोनल मानसिंह, इन सब पर आपने लिखा। किसी दूसरे साहित्यकार या संगीतकार या इतनी बड़ी शख्सियत पर लिखना अपने आप में एक बड़ी बात है, लेकिन आपने बहुत ही बारीकी से लिखा और उनकी निजता का ख्याल रखते हुए लिखा। कितना बड़ा चैलेंज था ये, आपका शौक था?
कोशिश रही कि मुझे इस बात से दुख होता था, खास करके हिंदी भाषा में, कि हमारे यहाँ परंपरा में क्रॉनिकल का बनाना, दस्तावेज बनाना, आर्काइव करने की परंपरा नहीं रही है। आज का समय क्या है, तीन सेकंड पाँच सेकंड का अटेंशन प्लान है यूथ का, और वो गूगल सर्च करते हैं, किसी सर्च इंजन में जाते हैं और अपने मतलब की चीज़ निकाल लेते हैं बिना प्राइमरी सोर्स चेक किए क्या सही है क्या गलत, तमाम सारे बड़े लोगों के बारे में। और मैं जब उसी के अनुपात में अंग्रेज़ी किताबें, फ्रेंच किताबों, उन लोगों की बायोग्राफीज़ पढ़ता था, बड़े कलाकारों की, चार्ली चैपलिन की मैंने पढ़ी, वॉन गॉग को पढ़ा, लिंकन को पढ़ा, तमाम बड़े लोगों के बारे में पढ़ा, सिनेमा की किताबें पढ़ी, तो मुझे लगा ये हिंदी में क्यों नहीं संभव है। तो मैंने कोशिश शुरू की और मेरी पहली किताब बाईस तेईस साल की उम्र में ही गिरजा देवी जी पे आई। वो काम चल निकला। मैं बहुत मेहनत से काम करता हूँ, बहुत धैर्य से काम करता हूँ। मुझे कभी नहीं लगता कि मेरी कोई रेल या ट्रेन छूटी जा रही है कि अगर ये किताब नहीं आई तो कोई दुनिया में कोई बड़े बदलाव से वंचित रह जाऊँगा। ऐसे में मैंने सात साल लगा के लता जी के जीवन पे लिखा, बीस साल लगा के गुलजार साहब की अभी जी गुलजार साहब पे काम किया, अभी जनवरी में बुक रिलीज़ हुई।
जिस पर आपको राष्ट्रीय पुरस्कार भी मिला।
लेकिन मैं उसके बाद मेरी हर किताब का डिस्क्लेमर ये रहता है, पहली बात कि सब लिखने के बाद ज़रूरी नहीं कि मैंने कंप्लीट कर दिया, क्योंकि उनको समझने को, उनको थाहने के अभी बहुत सारी प्रविधियाँ, बहुत सारी टेक्निक बाकी हैं। और दूसरा कि ये मेरा पर्सपेक्टिव है, एक लेखक का, एक कवि का, एक एक फ़ैन का पर्सपेक्टिव है। हो सकता है आप मेरी किताब पढ़ें और उस किताब को पढ़ने के बाद, कन्विंस होने के बाद या उससे कन्विंस ना होने के बाद आपके मन में भी कुछ सवाल आए कि अगर मैं होती, मेरे सामने लता जी होती तो मैं ये सवाल भी करती। कोशिश ये ज़रूर रही कि मेहनत से, निजता का हनन किए बगैर वो सब निकाल सकूं जो आने वाली पीढ़ियों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, स्कॉलर्स के लिए और समय के लिए आर्काइव हो जाए। उसी का मेरा काम।
जी। यतीन जी, आप मूलतः कवि हैं, आपके अंदर एक बहुत ही बेहतरीन कवि बसता है। न जाने कौन सा धागा है जो बांधे रखता है हमको दुनिया भर के तमाम रिश्तों से। आपने तमाम कविताएं लिखी हैं, तमाम बंदिशें लिखी हैं।
जो कविता आपने पढ़ी वो मेरी किताब विभास से है, कबीर पर मेरा एक संग्रह था, उस पर काम किया। और कविताएं भी बहुत मन से और मनोयोग से लिखता हूँ। मैं कभी भी जो चालू फार्मूला है कि ये चल रहा है, ये फैशन है, ये मिजाज है, उसमें मैं नहीं जाता।
उसमें नहीं जाता।
स्वांतः सुख के लिए लिखता हूँ। मेरे लिखे से किसी को प्रेरणा मिल जाए, मेरे लिखे से किसी को आनंद आ जाए तो बहुत अच्छा लगता है। कोई उससे कन्विंस नहीं है तो भी मैं अपने को क्वेश्चन करता हूँ, मैं अपने रेट्रोस्पेक्टिव में ज़रूर जाता हूँ।
आपकी पुस्तक शहरनामा, आप Ayodhya के हैं, Ayodhya की माटी में रचे बसे हैं। मुझे लगता है जितना करीब से आप Ayodhya को समझते हैं, अगर Ayodhya को समझना हो तो आपसे ये प्रश्न वाजिब है, Ayodhya को आप कैसे परिभाषित करेंगे?
आ, ये अच्छा सवाल है। जब Ram Lalla का मंदिर नहीं बना था, जब ये मालूम नहीं था कि सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आएगा इसके फेवर में और हमें मंदिर मिलेगा, उसके पहले से बहुत पहले, बहुत छोटा था, मेरे गुरु होते थे पंडित विद्यानिवास मिश्र, पद्म भूषण थे, राज्यसभा मेंबर हुए, विद्वान आदमी, काशी विद्यापीठ के और संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय के वो वाइस चांसलर होकर रिटायर हुए थे।
तो वो मुझसे कहते थे कि यतीन्द्र, मैं उनके अप्रेंटिसशिप में उनके इंटर्न की तरह काम करता था। तो मैंने उनसे एक दिन पूछा कि बड़ा रचनाकार कौन होता है या क्या करना चाहिए। उन्होंने कहा हर व्यक्ति का एक दायित्व है, एक ऋण है अपने शहर के प्रति, समाज के प्रति। अपने शहर पे बात करनी चाहिए, अपने लोकेल के बारे में बात करनी चाहिए, अपने अंचल के बारे में बात करनी चाहिए, उन बात उन चीज़ों के बारे में बात करनी चाहिए जिनको बताने से उस समाज का एक पिक्चर उभरता है। फिर वो तमाम सारे उदाहरण देते थे बांग्ला साहित्य के, मलयालम के, सबके। तो उन्होंने कहा कि तुम एक कवि के तौर पे पहचाने जाओ, उससे ज़्यादा बड़ी बात ये होगी या मुझे संतुष्टि एज ए गुरु तब मिलेगी जब तुम Ayodhya को समझो और Ayodhya के जानकार के रूप में जाने जाओ कि मुझे खुशी होगी कि मेरा एक शिष्य जो Ayodhya में जन्म लिया, लिखता पढ़ता है, वो Ayodhya को समझता है। ये बात मन में कहीं घर कर गई। तो मैंने मेहनत करना, स्टडी करना, Ayodhya में टहलना, Ayodhya में उस समय के बहुत सब सारे लोग, विद्वान लोग, यहाँ के पुराने रचे बसे लोग जो नहीं रहे, उनके पास जाता था, इंटरव्यू रिकॉर्ड करता था, पुराने मैप्स देखता था, गजेटियर पढ़ता था। और मैंने ये देखा कि टिफेंथलर का काम, कार्नेगी का काम, हंस बेकर का काम, ई बी जोशी का काम, सबका काम होते हवाते जो लास्ट गजेटियर बना वो 1960 में बना, फैज़ाबाद गजेटियर। 1960 के बाद सन 2015 तक कुछ काम नहीं था। तो मुझे लगा, और हिंदी में तो कुछ भी प्रामाणिक नहीं था, तो सबको आधार बना के नए ढंग से स्टडी करके मॉडर्न अप्रोच के साथ के Ayodhya फैज़ाबाद कितना है, कितना बदला, मैंने फैज़ाबाद शहरनामा की। Ayodhya के पाँच किलोमीटर की परिधि में जो पंचकोसी परिक्रमा की अवधारणा है, जिसमें तमाम मठ मंदिर हैं, तमाम अब रहे नहीं, तमाम का जीर्णोद्धार हुआ। मैंने एक बड़ी किताब तैयार की, Ayodhya परंपरा संस्कृति विरासत। फिर Ayodhya की संगीत परंपरा जो मठ मंदिरों में गाई जाती है, भगवान के जन्म से लेकर के विवाह तक की। तो ऐसे ऐसे काम करता रहा, लिखता रहा, पढ़ता रहा। आज भी मैं एक खोजी पत्रकार की तरह Ayodhya को समझने की कोशिश करता हूँ, उसकी माटी सुगंध को समझने की। तो ये कोई प्रोजेक्ट नहीं था, ये अपने गुरु के प्रति एक प्रणति थी उनके बारे में कि वो वो नहीं है,
और अपने शहर के प्रति एक समर्पण था,
समर्पण था। और मुझे इस बात का बेहद दुख है कि ये तीनों काम तब आए जब विद्यानिवास जी नहीं रहे। 2009 में संगीत परंपरा आई, 2016 में शहरनामा आया, 2020 में Ayodhya आई, और विद्यानिवास जी की मृत्यु 2005 में हो गई थी। लेकिन दिमाग में कहीं बात रह गई। मैं एक बिल्कुल एक सीरियस अध्येता की तरह बात और काम करता हूँ, तो मैं अक्सर माफ़ी मांग लेता हूँ। तो अगर आप यूट्यूब या चैनल्स पे जाएंगे तो मेरे बहुत इंटरव्यूज़ उस तरह के नहीं मिलेंगे, लेकिन अगर आप रिसर्च आर्टिकल और उस तरह की चीज़ें ढूंढेंगे तो काफ़ी चीज़ें मिल जाएंगी। तो मुझे लगता है कि मेरा काम है अपने शहर को ठीक से समझ करके उसके सोशियो पॉलिटिकल कल्चरल एस्पेक्ट को लिखने का, उसको डॉक्यूमेंट करने का, वो मैं करता हूँ। कितना वो आपके काम का है, मतलब आगे पढ़ने वाले का, ये वो जाने।
ये कितने काम का है इसकी गवाही देते हैं आपको मिले पुरस्कार। अगर पुरस्कारों का नाम लेना शुरू करूं तो एक लंबी फहरिस्त है। बहुत सारे राष्ट्रीय और साहित्य की दुनिया के बड़े बड़े पुरस्कारों से आपको नवाजा गया है। यतीन्द्र जी, एक बहुत ही मौजूदा क्वेश्चन जो इस समय है वो मैं आपसे करना चाहूँगी। Ram Lalla की प्राण प्रतिष्ठा के बाद Ayodhya तब और अब, और हम ये देख रहे हैं कि Ayodhya का जो धार्मिक महत्व था, अब Ayodhya का आर्थिक महत्व भी बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। न सिर्फ देश बल्कि विदेशों तक एक टूरिज़्म हब के रूप में तो ये डेवलप कर ही रहा है, लेकिन उत्तर प्रदेश के साथ साथ देश के इकॉनमी के एक सेंटर के रूप में भी आने वाले दिनों में Ayodhya को आप किस रूप में देखते हैं फ्यूचर में?
Ayodhya मेरे लिए जन्मभूमि है, कर्मभूमि है। Ayodhya मेरे लिए एक सांस्कृतिक धड़कनों वाला शहर है। Ayodhya Ram Lalla की नगरी है, इसमें तो कोई संदेह नहीं है। मैं एक अयोध्यावासी के एक नागरिक के तौर पे आपसे सवाल करता हूँ, किसी भी छोटे शहर, किसी भी तीर्थ क्षेत्र में रहने वाले, किसी भी ऐसे सामान्य कस्बाई मानसिकता के शहर में रहने वाले का ये पूरा हक है संवैधानिक रूप से कि वो बड़े महानगरों से होड़ ले और उसी तरह का जीवन यापन करे जिस तरह से बड़े शहरों का डेवलपमेंट होता है। श्री Ram Lalla के आगमन से, भगवान की प्रतिमा स्थापित होने से, एक बड़े प्रतीक चुने जाने के स्थिति में अगर Ayodhya का विकास हो रहा है, हमारे यहाँ हॉस्पिटल आ रहा है, हमारे यहाँ एयरपोर्ट आ रहा है, हमारे यहाँ रोज़गार के तमाम साधन इकट्ठे हो रहे हैं, दर्शक आ, वो दर्शनार्थी आ रहे हैं, राम भक्त आ रहे हैं, सैलानी आ रहे हैं, अध्येता लोग आ रहे हैं, देश विदेश के लोग आ रहे हैं और उससे Ayodhya के लोगों का रोज़गार चल रहा है, उनका प्रति व्यक्ति आय बढ़ रही है, Ayodhya में रौनक है, Ayodhya में उत्सव जैसा माहौल है, ये स्वागत योग्य है। और सिर्फ Ayodhya ही नहीं, हर उस छोटे बड़े शहर जहाँ का कोई एक अपना जीवन है, जहाँ पर के लोग रहते हैं, भले उसका सांस्कृतिक इतिहास ना भी हो तो भी उसे विकसित शहरों की तरह जीने का, उसे हर तरह की चीज़ें पाने का, उसे बेहतर चिकित्सा, उसे बेहतर शिक्षा, उसे बेहतर रोजगार पाने का अधिकार है और इसे होना चाहिए।
जी बिल्कुल। यतीन्द्र जी, अब कार्यक्रम के अंतिम पलों में मैं आपसे चाहूँगी कि एक Ayodhya का आम नागरिक, वैसे आप राजघराने से हैं लेकिन आप अपने आप को आम नागरिक कह रहे हैं, बहुत ही सुंदर बात है। एक आम नागरिक के नाते आप देश को भी और Ram Lalla की जन्मभूमि के आप यहाँ के निवासी हैं, दुनिया के लोगों को भी Ayodhya की इस नगरी से, इस पावन भूमि से क्या संदेश देंगे?
Ayodhya को जो हमारी, जो मेरी जन्मस्थली है, जो भगवान राम की पुण्यभूमि है, एक सांस्कृतिक प्रतीक है। इस शहर ने गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा यहीं से रामचरितमानस की लेखन की शुरुआत हुई और शुरुआत के तीन कांड गोस्वामी जी लिख के बाहर गए। जिस देश की संस्कृति दो बड़े महान ग्रंथों पर उपस्थित है, रामचरितमानस और महाभारत। जिस देश की संस्कृति में महात्मा गांधी रामराज्य की स्थापना की बात करते हैं, जिस देश में राम मर्यादा, अनुशासन और त्याग के प्रतीक हैं, ऐसे शहर में आकर के Ram Lalla का दर्शन करें, Ayodhya के लोगों से जुड़ें, Ayodhya के बहाने भारतीयता का अगर पूरी दुनिया में प्रचार प्रसार हो रहा है उसको देखें, समझें और मैं कहूँगा कि अपने अंदर उस रामत्व की प्रतिष्ठा करें। जो श्री राम को देवता बनाते हैं, हम लोग उन्हें एक महामानव के रूप में, एक महासंस्कृति के बड़े नायक के रूप में पूजते हैं। अगर उनका छोटा सा भी अंश हम अपने जीवन में उतार सकें तो हम अवसाद से, लड़ाई झगड़े से, गला काट प्रतिस्पर्धा से, डिप्रेशन से बचे रहेंगे और मुझे लगता है कि ये बेहतर होगा।
यकीनन Ayodhya अजेय है, अनंत है, आदि है और Ayodhya के ऐसे निवासी को हमारा शत शत प्रणाम। बहुत शुक्रिया यतीन जी इस पूरी बातचीत के लिए आपका।
बहुत धन्यवाद आपका और आपके चैनल का बहुत आभार।